अस्सलाम वालेकुम, कैसे हैं आप? उम्मीद है सब ठीक ठाक होंगे। अल्हम्दुलिल्लाह हम सब भी ठीक हैं। अल्लाह ताला आप सबको हमेशा खुश रखे और सेहत तंदुरुस्ती वाली लंबी उम्र अता करे, आमीन सुम्मा आमीन। तो मेरी वीडियो को लाइक कर दें, चैनल को सब्सक्राइब करें। अगर आप चैनल पे न्यू हैं तो बेल आइकन दबाना मत भूलें ताकि मेरी हर नई आने वाली वीडियो आप तक सबसे पहले पहुंचे। और यहाँ पे हम कर रहे हैं नाश्ता। आज आमलेट चाहिए था बच्चों को, वो कह रहे थे प्याज वाला और जो अंदर अंडा टूटा हुआ होता है ना जैसे, तो मुझे समझ आ गई कि कौन से वाला आमलेट मांग रहे हैं ये। तो देखें जी, नाश्ता वगैरह करने के बाद हम आ गए बाहर। बच्चों ने बताया बहुत मामा बहुत अच्छा मौसम हो रहा है, तो मैं भी देखने आ गई बाहर। तो ठंडी हवा चल रही थी, बारिश यहाँ पे तो नहीं कहीं दूर हुई थी, तो अगले दिन फिर हमारे पास भी हो गई थी। तो देखें नीला आसमान, इतना नीला आसमान ना मैंने bahawalpur में कभी भी नहीं देखा। आज मैंने देखा तो आपको भी अपने सिटी का मैंने कहा मैं दिखाऊं कि कैसा है वेदर, कैसा है हमारा। ये देखें बादलों के अंदर से सूरज की किरणें और नीला आसमान देख के बहुत अच्छा लग रहा था। बहुत देर बाद इस तरह का मौसम देखा मैंने। तो चलें जी वापस आते हैं किचन में। और यहाँ पे मैंने रखा है दूध बॉयल होने के लिए रखा हुआ, और मैंने आपको दिखाया कि बर्तन मैंने बड़ा लिया। दूध बेशक थोड़ा भी हो ना तो हमेशा बड़ा बर्तन लिया करें, फिर दूध बॉयल होने का डर नहीं होता। जब इस तरह से ना, क्योंकि तेज़ आंच पे जब हम दूध बॉयल करते हैं ना तो दूध एक तो ना पास से बिल्कुल भी एक सेकंड के लिए भी नहीं पास से जाना चाहिए जब तक दूध बॉयल ना हो जाए, क्योंकि बहुत जल्दी गिरने का डर होता है। और शुक्र है अल्लाह का मुझसे कभी भी दूध बॉयल नहीं हुआ, यानी चूल्हे में नहीं गिरा हुआ होता। अक्सर मैं देखती हूँ कि बहुत सारी बीबियाँ दूध बॉयल करके बैठी होती हैं। तो अगर पास ध्यान रखा जाए ना, बाकी सारे काम छोड़ के सिर्फ दूध बॉयल कर रहे हैं तो बस दूध ही बॉयल कर रहे हैं। और यहाँ पे मैं दिखा रही हूँ, मैंने गूंद लिया साथ आटा भी। यही काम होते हैं हमारे, दूध बॉयल कर लें, आटा गूंद लें, रोटियाँ बना लें, बस यही काम हमारे लगे रहते हैं। तो यहाँ पे मैं बना रही हूँ भिंडी, मैं आपको दिखा रही हूँ। मुझे एक कमेंट आया था कि आपने भिंडी कच्ची फ्रीज़ की थी। जी बिल्कुल कच्ची फ्रीज़ की थी, धो के अच्छी तरह खुश्क करके काट के तो उसको किसी साफ़ सुथरे शॉपर में, नहीं तो ज़िप लॉक बैग होते हैं उनमें भी डाल के रखे जा सकते हैं। तो ये देखें, और ये सिर्फ पंद्रह मिनट में हंडिया बनी थी। इतना अच्छा लगा ना कि फटाफट से खाना तैयार हो गया। जब भिंडी कटी हुई पड़ी हुई है ना तो बस मसाला बनाए, मसाला भी मैंने चॉपर में बनाया जल्दी जल्दी से, जबकि दूसरे प्याज मुझे ज़्यादा अच्छे लगते हैं भिंडी में जो स्लाइस वाले होते हैं ना, लेकिन टाइम कम होने की वजह से मैंने बस चॉपर में सारा कुछ पहले प्याज चॉप कर लिया, फिर सब्ज़ मिर्चें और टमाटर वगैरह करके ना, जिस तरह बाकी हंडियों के मसाला बनाते हैं वैसे ही मैंने करके, तो जो फ्रोज़न भिंडी थी ना वो अंदर डाल दी। आपके सामने देखा मैंने तो किस तरह से, कोई जेल नहीं इसकी, कुछ नहीं, अभी भी ये खाई जा सकती है, कोई कलर नहीं चेंज हुआ। देखें किस तरह से बिल्कुल फ्रेश वाला ही टेस्ट था इसका, तो बिल्कुल फ्रीज़ कर सकते हैं आप भी। तो ये देखें जी हमारा मज़ेदार सा पंद्रह मिनट में भिंडी बनी, यकीन ही नहीं आ रहा था कि इतनी जल्दी खाना बन गया। तो कभी टाइम कम हो ना, इस तरह कुछ लंच में नहीं हो तो फिर ये जब इस तरह की सब्ज़ियाँ कटी पड़ी होती हैं ना फ्रीज़र में तो फिर बहुत काम आती हैं। तो आज मैं आपके साथ ना एक मज़ेदार सी रेसिपी शेयर करने लगी हूँ। ये मैं बनाने लगी हूँ चिकन रोल। ये कुछ दिन पहले की वीडियोज़ हैं, सारे क्लिप कुछ दिन पहले के हैं तो मैंने अभी तक आपसे शेयर नहीं किए थे तो मैंने कहा चले अभी मेरे पास टाइम है तो मैं शेयर कर देती हूँ, मेरे पास वीडियो पड़ी हुई थी। तो इस पर मैं लगा रही हूँ घी अच्छी तरह से ना ब्रश से इस, इसी तरह से घी लगा लेना सब पे। तो आप देख लें किस तरह से मैंने ये मेन पार्ट है इसका ना जो रोल के लिए पट्टियाँ बनानी है ना। तो ये देखें, पहले मैंने इस पर घी लगा लिया अच्छी तरह से, फिर सूखा मैदा इस पर छिड़क दिया और इस तरह से रखनी है ये। सारी ना, जितनी भी छोटी छोटी रोटियाँ बनाई हुई हैं ना मैंने इस तरह से ऊपर सारी रखनी है। मतलब एक दूसरे के ना यूँ बैक साइड सारी ऊपर आनी चाहिए इसके। तो इसको अच्छी तरह मैं बेल लूँगी। ये देखें, एक बहुत बड़ी सी ना इसकी रोटी तैयार कर लेनी है इस तरह से। और इसको ना बहुत देर तक नहीं पकाना। सिर्फ़ ये है कि सिर्फ़ गर्म करना है इसको और ये ना हो कि बस इस पर ब्लैक वाले जो रोटी की तरह के फूल होते हैं वो नहीं बनने चाहिए। सिर्फ़ ये है कि ये पक इतनी हो कि ये अलग अलग हो जाए। इसको मकसद पकाना बिल्कुल भी नहीं है। तो बस इसी तरह से ना इसकी साइड चेंज करते रहना ताकि ये अच्छी तरह से ना चिपके भी ना कच्चा आटा भी ना रहे और पके भी ना। ये ख्याल रखना है इसका। तो हमारी ना बहुत ही अच्छी सी ये रोल की पट्टियाँ तैयार हो गई थी। वैसे अगर आपके पास टाइम नहीं है, बाहर से नहीं ला सकते तो घर में इसकी जो डो बनाई थी ना मैंने, ये देखे किस तरह से कागज़ की तरह की पतली रोटियाँ इसकी तैयार हो गई थी। और फिर स्केल से इसको काट लेना चाह रहा हूँ साइडों पे ना तो जो इसके जो बचा वो पीस बचेंगे ना जो साइडों पे तो उसकी आप पापड़ी बना सकते हैं, जो चाट के लिए होती है ना पापड़ी चाट जिसकी बनाते हैं हम तो ये बिल्कुल भी वेस्ट नहीं करनी। इसको मैंने डायमंड शेप में काट लिया था, ये जो साइडों से कॉर्नर मैं उतार रही हूँ ना, इसकी बात कर रही हूँ मैं, ये वाले जो उतार रही हूँ। ये देखें इतनी ज़बरदस्त सी ये पट्टियाँ तैयार हुई थी। तो इसी तरह से आपने सारी इकट्ठी करके ना तो यूँ ही इसको ना यूँ काट लेना इसको और फिर ये इसको फ्राई कर लेना तो ये पापड़ी चाट के काम आ जाती है। ये बेशक पड़ी भी रहे ना तो बिल्कुल भी एक्सपायर इसकी नहीं होती जल्दी। वैसे जल्दी महीने के अंदर भी यूज़ कर लें तो कोई मसला नहीं है, ये बिल्कुल भी ना ये जो पापड़ी है एक्सपायर नहीं होती और ये तो आप पट्टियाँ तो बना के रख सकते हैं, जैसे फ्रीज़र में जितनी मर्ज़ी जब आपके पास टाइम हो बना लें। ये मैंने मसाला बनाया, इसकी वीडियो मैं रिकॉर्ड करना भूल गई हूँ, मैंने की ही नहीं है। तो इसमें चिकन मैंने इस तरह से इसके ना रेशे रेशे कर लिए थे सारे। इसमें चिकन था, शिमला मिर्च थी और बंद गोभी थी। चिकन ज़्यादा था, बाकी सब्ज़ियाँ कम थी क्योंकि बच, बच्चे आपको पता है इतनी सब्ज़ियाँ नहीं खाते। इसी तरह से मैंने ये सारे रोल बना लिए थे।
ये देखिए, बहुत ही मज़ेदार से हमारे ये रोल तैयार हो गए थे। मेरे बेटे को बहुत ही पसंद है और ये मैं अपने बेटे का लेके आई हूँ यूनिफॉर्म, ये भी लाने वाला था क्योंकि ये रोज़ धुलने वाले होते हैं तो काफ़ी ख़राब हो जाते हैं। कुछ चीज़ें होती हैं, कुछ काम होते हैं बहुत ज़रूरी होते हैं जो पहले ही करने वाले होते हैं और पहले ही करने होते हैं। तो दोपहर को बनी थी भिंडी और वो सालन उसी वक्त ही ख़त्म हो गया, उतना ही था, तीन चार प्लेटें ही थी सालन की वो ना, बस जल्दी जल्दी मैंने बना लिया। तो और ये देखें यहाँ पे मैं बना रही हूँ चिकन कढ़ाई। मुझे भिंडियाँ ही पसंद थी, मैंने अपने लिए थोड़ा सा भिंडी का ही सालन रखा था। तो बच्चों को तो ये था कि कुछ और अब सालन ना, बच्चे चिकन शौक़ से खाते हैं, मुझे इतना नहीं पसंद, लेकिन हमारे घर में ना फिर भी बनता है इसलिए कि बच्चे शौक़ से खाते हैं। तो बस यही इसकी फ़ाइनल लुक है। इसमें मैंने मेथी डाल दी थी, आपको दिखाई थी। तो बस यहीं तक था मेरा आज का व्लॉग। Thank you for watching. अल्लाह हाफिज़।